जो हकिकत को जानते हैं वो खुदा को पहचानते हैं हकिकत खुदा है हकिकत मसी है हकिकत पर चलना सही जिन्दगी है हकिकत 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 क्या है अजीज नाजरी ने एक बार फिर से आपका खादम एनुलहबीब आपके खिदमत में आपका अपना प्रोग्राम हाकिकत लेकर हाजर हुआ है अजीजों किताब मुकद्स के हवाले से हम आपको बहुत सारी बाते बताते आए हैं पिछले कुछ एपिसोड में आपने देखा किस तरह से रैप्चर की बात की गई थी रैप्चर यानि के कलिसिया का उठाया जाना जी हाँ ये एक बहुत खास बात होने वाली है एक ऐसी वारदात जिसके बाद इस दुनिया में कुछ खास होगा वैसे तो हम जानते हैं कि सारी दुनिया एक ऐसे दिन का इंतजार कर रही है जब ये दुनिया हमेशा हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी हर चीज जिसका आगाज हुआ है जो चीज शुरू ही है उसका एक नएक दिन खात्मा तो है ही वैसे एकी दात है वो है खुदा की दात जो कभी मिटने वाली नहीं जो हमेशा से थी आज है और हमेशा हमेशा रहेगी तो अजीजों आज हम कुछ खास बाते करने जा रहे हैं उस मसीहा के बारे में जिसका जिकर किताब मुकद्दस में आया है और जिस पर हमारा इमान टिका हुआ है लोग मसीहा पर इतना इमान क्यूं टिकाए है येशु मसी पर लोग अपनी जिन्दगी का दाव क्यूं लगाए बैठे है ऐसा क्यूं था कि जब हजरत मसी इस दुनिया से चले गए थे उसके बाद उनके हुआरियों ने अपनी जान पर खेल कर इंजील की मनादी की लोगों तक पेगाम पहुँचाया पूरी दुनिया में आज येशु मसी के नाम का बोल बाला है जी हाँ बहुत से कम लोग हैं, बहुत कम लोग होंगे दुनिया में जो मसी के बारे में नहीं जानते हैं हर कौम में मसी का जिक्र किया गया है, ऐसी कई मजभी किताब हैं जिसमें मसी का जिक्र आता है क्यों है ऐसा क्या खास बात है इस मसीहा में बैसे तो हमें मालूम है कि जब कोई इनसान मर जाता है तो वो लोट कर कभी नहीं आता लेकिन जहां तक कि मसी का तालुक था मसी मरे थे बहुत से लोगों ने उनकी वफात को देखा था जब सलीप पर उन्हें मारा गया था और तीसरे दिन वो कबर में से जिन्दा होकर बाहर आये थे और उसके बाद उन्हें आसमान पर उठा लिया गया था और जाने से पहले आपने कुछ फरमाया था ये कहा था कि मैं आवापस आने वाला हूँ जी हाँ तो आज हम मसी की दूसरी आमद यानी आमद थानी का इंतजार कर रहे हैं और आज का एपिसोड इसी खास मौजू पर है जो सबसे बड़ा मौजू है हमारी जिन्दगी का हमा में कम आएंगे तो आज का एपिसोड जो है वो है आमद थानी पर मसी की आमद थानी पर और इस मोहिम में मेरी मदद करने के लिए और हमें कुछ खास बाते बताने के लिए मेरे खास महमान एक बार फिर से यहाँ पर मौजूद है तो सबसे पहले मिलते हैं जनाब जोई अलेकुम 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 अलेक आने के बारे में और आने वाले मसीहा के बारे में तो वो सारी रबुवेते तो पूरी हो गई है लेकिन मैं यह जाना चाहता हूँ जो पुराना एहद नामा है जहाँ यानि के जबूर हुआ और नभीयों के सहीफे हुए क्या उनमें कहीं पर येशु मसीखी आमद-थानी का सिकर भी आता है ऐसी कोई जगा है जी हाँ कुदा क्या किलाम या पुराना एहद नामा ऐसे तमाम नजीरों से भरा पड़ा है जी और हज़रत दानियल की किताब में हज़रत जकरिया के किताब में और मीका नभी की किताब में उसका जिकर बावस्ता पाया जाता है जी जी ज गया ये कद्दिमुल अईयाम कौन है जब हम मेंका नभी की किताब को पढ़ते हैं पांच बाप की दूसरी आयत में तो उस कद्दिमुल अईयाम का जिकर है जो वो बैतलहम के बाबत जहां पर वो पैदा होंगे हज़रत मसी वो पेशन्गोई करी गई ये कद्दिमुल अईय दैनियल येश्य वसी की दूसरी आमद की बात करते हैं उसको तजदीक करती है यहां एक बाप की चौदा आयत में लिखा उसका सर और बाल उसके बाल सफेद बलके बर्व की मानिन थे और उसकी आखें आग के शोले के मानिन थी और फिर हम जब साथ बाब में आगे चलते है इसी किताब में डैनियल में तो तेरह बाप में लिखा मैंने रात को रोया में देखा और क्या देखता हूं कि एक शक्स आदमजाद की मानिन आसमान के बादलों के साथ आया और कदीमुल आयाम तक पहुंचा फिर लिखा है और सल्तनत और हश्मत और ममलकत उसे दी गई ता उनकी दूसरी आमद के बारे में और यहीं तक यह बात नहीं रुक जाती है यह सारी बाते हैं खुदा के कलाम में नए एहदा में इसको खुदा ने मत्ती इसको तजदीक भी करते हैं जब हम साथ बाप की 21 आयत में पढ़ते हैं तो वहां पर लिखा हुआ है कि उस दिन बह गुना सरजद हुआ और उसका मुकदमा चल रहा था और जब उसका मुकदमा चल रहा था तो कोई उसका वकील नहीं था तब एक आदमी आता है और उसकी वकालत करता उसको बचा लेता है और तब वह उस अदालत से चली जाती है और कुछ समय के बाद में फिर उससे गुना आदमी उसकी तरफ और तब वो देखती है कि ये तो वही वकील है जिसने मुझे एक बार बचाया था पर उसने कहा मैं तुम्हें नहीं जानता फिर यही वाकिया जब हम 25 बाप को पढ़ते हैं इसमें एक बात कहना चाहूं का जब दानियल रसुल के किताब पढ़ेंगे साथ का 13 से लेके आगे एक चुली 9 से लेके जब आप पढ़ेंगे तो हाँ पे दो सक्स हैं एक कदीम अयाम जो हैं वो हैं जै और उनके पास जो सक्स लाए जाते हैं जिनको तमाम यहति आरादागे जाते हैं जर्फुमेते दिया आती हैं वो है हजुरत मसी जैilles और उनके दूसरी आमत के बारे हैं बारे में बाता है लेकिन जो मती हम कोड कर रहे हैं तो साथ काipe 6 तो उसमें खुदावन मसी एक जूटे नभी के बारे में बताते हैं कि एक जूटा नभी होगा और उसके कारेक्टर को देख करके आप समझ जाएंगे कि वो कौन है और ऐसे जूटे नभी के मानने वाले बहुत सरे लोग क्यामत के दिन आकर के कहेंगे कि एक खुदावन हमने आपके नाम से ऐसा किया ऐसा किया अब यह जूटे नभी के बारे में अगस्टिन बताते हैं कि किताब मुकदस के लेयर्स अफ मीनिंग होते हैं मतलब अलग अन्रिस्टानिंग होता है तो वो मसीही में हैं और मसीही कल्टों से हैं और कुछ ऐसा भी कल्ट है जिसने मसीह के आयात को ले लिया है, मसी के नाम से अपने आपको भी घोसित कर जिया, वो एक अलग बात है, लेकिन ऐसे लोगों को हज़त मसी कहेंगे कि ए बुरे और बदकार लोगों, तुम मेरे नजरों से दूर हो जाओ, और तब हो कहते हैं कि मगर जिसने मेरी बाप खुदा की मर्जी क पुरा किया है, वो ही इस बादसाहत में दाखिर होगा, तो हम जब पच्चिस बाप में आते हैं, एक्किस आएट से आगे चलते हैं, तब लिखा है, तब इबन आदम अपने जलाल में आएगा, और सब फरिष्टे उसके साथ आएंगे, और वो अपने जलाल के तक्त पर प पेश्टर बनाए गई है, पर ये रोया दर असल देखा किसने था, अजब असकर भाई बता रहे थे, नवी आयत में लिखा है, तक्त लगाए गया, उसका लिबास बरसा सफेद था, उसके सिर के बाल खालिस उन की मानिन थे, उसका तक्त आग के शोले के मानिन था, जिसकी तस्दीक हज़रत यहना अपने रोय में भी करते हैं कि वो हज़ारों तरिश्टों के साथ बादलों पर आया, और जिसको हज़रत जकरिया भी कहते हैं कि जिनों ने छेदा था, वो उनको बादलों पर आते वे देखेंगे, जिया तो बहुत खुबसूरत बात है कि पुरान क्य़रों के पुरा हुणा, और आने वाले जमाने में भी, अब मेरा अगला सवाल है, जनाब अजगर्सथजाब से, मसु ने खुद अपने भारे में, यानि अपने आमद थानी के बारे में क्या क्या वाते बताएं ती, किस तरह से उनुन अपने हवारियों को, अपने पढ़ेंगे 16 का 21 से लेके आगे जब हज़त मसी इस दुनिया में थे और एक दिन आचाना कहते हैं कि देखे हो यरुसलिम में जाओंगा और मैं मारा जाओंगा जे और 30 दिन जी उठोंगा और हज़त पत्रस जैसे लोग बड़े मायूस हो जाते हैं और कहते हैं खुदावन नभीयों के कताब में तो ऐसा लिखा है कि मसी हमेशा रहेगा तो तू ऐसा क्यों कहता है और तब 17 का एक से लेकर जब 10 में पढ़ेंगे मती के इंजील तो वहां पर लिखा है कि खुदावन मसी ने अपने जलाल को दिखाया और तब 10 और 11 में कहते हैं कि ये बात तुम किसी से मत कहना जब तक कि मैं मुर्दों में से जिन्दा ना हो जाओं और तब वो कहते हैं कि ये जैसे लिखा है हजरत एलिया आएंगे वो तमाम बातों को दुरूस्त करेंगे तो वो वहां पर आचुके हैं अपने हवारियों से कह रहे हैं कि ये मेरे आने का पहला हिस्सा है लेकिन अब दूसरा हिस्सा होगा लेकिन हजरत मसी अब उस दूसर कि अपने हबीब अपने मसी जिनको हम खुदा का बेटा कहते हैं उसे भेज दिया लेकिन लोग 17 और 18 नहीं पड़ते हैं हज़त मसी कहते हैं कि खुदा ने इसलिए नहीं भेजा कि वो लोगों पे सजा का मतलब हुक्म देए बलके इसलिए कि लोग उसके जरीए नजाद पाएं मगर जिन्हों ने उस पर यकिन नहीं किया वो और लेडी मुज्रीम करार दे चुके हैं अंग्रेजी में लिखाया कि और यह बात मसी चार पांच कांटेक्स में कहते हैं यही बात मती कहते हैं मती 12 का 32 में कि देखो सुलिमान की अकल की बात सिबा की रानी जमीन के इंतिहां से आई थी यहां वो है जो उससे भी बड़ा है लेकिन अगर तुम जो मुझ पर यकीन नहीं रखते हो तो तुम मुझ रिक करार दिये जाओगे फिर वो कहते हैं कि हजरत योना जो निन्वे शहर में भेजे गए थे लोगों ने उन पर यकीन किया लेकिन यहां वो है जो उन से भी बड़ा है अगर तुम मुझ पर यकीन नहीं करते हो तो तुम मुझ रिक करार दिये जाओगे और मुझ करार देने के बारे में मैं आपसे थोड़ा सा बताना चाहता हूँ कि यह जो कंडमनेशन है कई बार हम लोग इसको संजीदगी सनही लेते हैं जैसे कि हजरत आदम और हुआ के वक्त में था खुता ने कहा था कि फल मत खाना तुम मर जाओगे लेकिन आदम हुआ को यह परदनाक सजा उनको मिलती है हम आप भी उसके अन्जाम से बेखबर थे उन्हें पता नहीं था कि एक फल खाने का इतना बड़ा होगा अब खुदा कहता है कि जैसे उसने एजिप्ट में दस प्लेग भीजा था बड़े बवाएं सेम ऐसी बाते जब आप मुकास्मा में कि ये जब खोला जाएगा तो ये वो लोग हैं जिन्होंने मतलब मसी पर यकिन नहीं किया है और इतने खतरनाक सजा से इनको गुजरना पड़ेगा जिसका आप अंदाजा नहीं लगा सकते हैं तो अगर आप 6 से 18 तक पढ़ेंगे और मैं थोड़ा सा आपका जैन अभी के ह पड़ोसी अमेरिका रसिया के पास जितना एटम बंब है अगर ये तीसरी जंग हो जाए ना और ये बंब गिराए जाएं तो देखिए नागैसा की हिरोस्मा पे तो एक एटम बंब ना खिलोने के बाराव लेकिन आज जिस तादाद में और बड़े बड़े बंब बनाए गए हैं जब हर सहरों पे गिरेंगे तो देखे FX तमाम पानी जो जहाजे हैं उन पर जब बंड़े गा वो जहर बन जाएंगे ये जमीन हवा जहर बन जाएंगे हमारे खाना जहर बन जाएंगे और इसलिए लिखा है मुकास्पा मैं कि लोग पहाड़ों के गुफाओं में जाएंगे, मौत को मांगेंगे, लेकिन मौत उसके पास आएगा नहीं, तो मैं कह रहा हूँ कि देखिए, आप इसको इतने आसानी से मत लीजिए, कि अगर आपने मसी पे यकीन नहीं किया, तो आप मुझरिम ठहरा दिये जाओगे, आसानी से मत लीजिए, ये बड़ा दर्द नाक है, और इतने सारे अंबिया कराम ने इसके बारे में आपको चेतावनी दिया है, तो अभी वक्त है कि आप गुनाओं से तौबा कीजिए, मसी के बारे में मताला कीजिए, उन पर इमान रखिए, और देखिए, इससे पहले की तकलिप से गुजरें, आप अपने आपको तयार रखिए, और खुदावन मसी का आने का पहला मकसद ये था कि आपको फजल दें, लेकिन वो हाक और संचाई से आएंगे, जब वो दुबारा आएंगे, तो वहाँ पर फजल की कोई जगे नहीं होगी, बिल्कुल बहुत बहुत शुक्री है आपका, आज भी मौका है दोस्तों आज भी वक्त है, हम तौबा कर लें, हम मसी पर एमान ले आएं, तो बिल्कुल गताई हमें डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारी नजात तब तैह हो जाएगी, अब मेरा अजोई साहब आप से, कि नया है नामे में जो रसूल थे, उन्होंने मसी की आमद इ होता है, कि हम जिस बात के लिए कुछ कर रहे हैं, कुछ हमने बीडा उठाया है, उसमें कोई सच्चाई है, कलीशिया के शुरू से रसूल रहे हैं, उनकी इमान और तालीम का एक मरकजी हिस्सा ये रहा है, ये सुमसी द्वारा आमद होनी है, जब पहले पैंतिकॉस के दिन मसी उसको मुंद से मुकरर किया है, और वो आएगा, इसलिए तुम तौबा करो, ताके वो मसी को भीजे तुम्हें लिए मुकरर है, हम लोगों का तौबा करना, यकीन करना और उसके आने का तलुक है, अलिका वो इंतदार कर रहा है, वो नहीं चाहता कोई है, सब पर ये प बार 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 इस तालिम को पेश किया है, वो दुबारा आ रहा है, और अपनी बात को कैसे मनवाते थे लोगों से, लोग किस तरह से मान जाते थे, कि ये लोग जो बात कर रहे है, वो क्या ताकत थी उनके पास, कैसे वो ये कर पा रहे थे, उन्हें ने तहा कि उसने उसे जिन्दा करके इस बात को था दिया है एक मर्द को उसने चुनाए इस पर सारा इंसाफ के यहात पर दिया है जिसके आमद मतलब बहुत ही जल्दी आएगा यह जल्दी आएंगे वह उनकी आमद जल्दी जल्दी अना होगा और करहें पत्रस केहते हैं उन्हें हमें हुकम दिया है कि यह पाँगांप संब कि हांद के मुंसिफ होगा और प्लूस भी कहते हैं कि घुझे दिनों में उसने थोड़ी नजरिपाजिय कर दीत सब कहीं चैसी देवताकिवास किसी फिलोस्मिय किसी दिन में जा रहे हैं अब आखरी दिन में सब को कहता है सब लोग तौबा करो और एमान लाओ कि उसने एक दिन मुकरर किया है सारी दुनिया को हर कौम हर लोग कहता है कि तौबा करो और एमान लाओ क्योंकि उसने एक दिन मुकरर किया है जिसमें इस शक्त के जिरी से सारी दुनिया का वो इनसाफ करेगा। देखिए यहां पर मैं एक बात पूछना चाहता हूँ, खास तोर से हमारे कुछ ऐसे नाजरीन हैं, जिनके जहन में कोई शुबह आएगा। देखिए उस वक्त दुनिया बहुत बिकरी भी थी, आज की सोचल मीडिया की तरह नहीं के आपने एक वारदात को होते में आँ देखा और आज सारी दुनिया में वो बात पहल गई, उस जमाने में महीनों लग जाते थे, बरसों लग जाते थे, कभी कोई पता भी नहीं चलता पाया, तो लोगों ने कैसे एमान रखा, कि भाई एक शक्स है जिसके साथ ऐसा हुआ था, येरुशिलम में और वो जिन्दा हो गया, उनलोगों ने उनकी बात पर यकीन कैसे किया, क्योंके मसी के ठी उटने के कई साल बाद, जैसे आपने पौरुस रसूल का जिक्र किया, उन्होंने बहुत सारे कलिसियां इस्टैबलिश की थी वहाँ पर, तो ये कैसे हो पाया, कैसे उन्होंने कैसे इस बात को साबित किया, पैगाम की तज़्दीक होती थी मौज़ों के जिरी से, जै, मौज़े होते थे, जहां पे वो पैगाम सुना आते हैं, इंजील से पैग करता थे आरी तुम पर हकुमत करता है और आखेरत में परी दुनिया पर हकंजरे हमत लेकिए यहे इस प्रिगाम को ये था मकोई साबित करते थे, जो कहते हैं यह जिन्दा खुदा की तरफ से मेरी तरफ से है इस पर यकीन करना फर्ज है जी जी हो कहता है थोड़ी वक्त में इबरानियों के थोड़ी वक्त में वह देर ने करेगा और आएगा जी और बलकि यह भी कहते हैं कि आखरी समय में कोई लोग इमान को छोड़ देंगे जी और तब थे ईगे जला और वह त वह करना प Oak झङएगे इसंने आपको बचा करके यह बाते इसलिए बता देग्रिविए यह उन यह उसके पीस एलियुयी तो बहुत बहुत शुक्रें आपका जो इंतदार कर रहे हैं बहुत आपने बहुत अच्छी बात बताई और खासतोर से जो आपने बताया कि लोग जो है मौज़से देखते थे यानि रसूल जो थे जितने में मसी के भेजे वे थे वो मौज़ात किया करते थे मेरा अगला सवाल आपसे जनाब शुर्फ साहब जब मसी के बारे में कुछ पेशिंगोई या नामे में जो दर्ज की गई हैं उनके बारे में हमें कुछ आप बता सकते हैं जी हाँ सबसे पहले जो पेशिगोई खुदावन यस्व मसी ने खुद की जो मधिक इंजिल के बाब चुबीस में दरज है और उसमें इस तरह से कहा उसने खुद कि जैसे बिजली मश्रक से चमक कर मगर्ब तक दिखाई देते हैं वाईसे ही इबन आदम का आना होगा और आदम का निशान आस्मान पर दिखाई देगा तब दुनिया की सब कोमें अच्छाइथी पेटिंगे और अबन आदम को आस्मान के बादों पर अजीम कुदरत और जलाल के साथ आए देगा यह वो पहली की तरह नहीं बलकि कुदरत ताकत और जलाल के साथ आए और यह कहा में तहरीर है पहले बाब की दस आयत में कि जब युसु मुसी आस्मान पर उठाए जा रही थी तो उसके चेले सारा नजारे देख रही थी तो वहां दो फृष्टे आते हैं वो कहते हैं कि जस तरह से युसु को आस्मान पर उठा लिया गया इसी तरह से वो उसको आप और एक और बार हम देखते हैं यहुदा का ख़त जो है उसका चौदा आयत में इस तरह से दरज है कि हुनुग ने भी आदम से जो सांथ भी पुश्ट में है इसमें भी कहा गया है कि खुदावंद युस्व मुश्य अपने लाखों मुकदसों के साथ आता है ताकि सब लोगो का इंसाफ करें और सारे बे दिनों को स्जा का हकम दें में ऊसकी जैज्जमेंट के बारे में इनसाफ का आदल करने के बारे में और तब हम जैसा कि उन्होंने जिकर फर्माई दायरा नियाल नभी के ह हावाले से मुकाशिफ है कि बाब trimmed 19 की 11X आयत में लिखा ए되 कि आसमें और बरहक वो सदाकत के साथ इनसाफ करता और लड़ता है उसकी आँखे आग के शोलू की मानद है और उसके सर पर बहुत से ताज है तो यहां एक नज़र है उसी खुदावंद युस्व मुसी का और यहां आगे एरह आयत में लिखा है वो खुन में डबोई हुए जामा में म लिखा हुए बादशाओं का बादशाओं का और खुदावंदों का खुदावंद और मैं हभीब साब 30 सिकंद देए इससे पहले जो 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 अब बता रहे थे आप सवाल जो कर रहे थे कि जब उनके हवारी के एक अलाम को मना देशी तो लोगों का रद्दी अमल का इसे थ और आपने क्या खुब फरमाया कि मौजजात होते थे और ये बात मरकुस के इंजिल में लिखा है जब 16 का 1922 में पढ़ेंगे तो वहां पर लिखा है कि जब वो दुनिया में मनादी करने के लिए गए तो खुदावन मसी उनके साथ रहता था और वो मौजजों के वसीले से जो उसके साथ होते थे अपने कलाम को साबित करता था तो खुदावन मसी खुद ही उनके जिन्दई के बारे में देखिए जहां भी गए वो मौजजात करते थे और वो कहते थे अगर तुम मेरे बारे में यकीन नहीं करते है तो मत करो लेकिन जो मौजजात में करता हूँ उसके वज़े से उनके सबब से तुम इमान लाओ जी तो अब मौजजात और उनकी पाकीजगी ये दो चीज साबित करती है कि वो सचे खुदा के तरफ से भेजे गए लेकिन इमाजन कि ये कोई ऐसा नभी है एक तो बेदीन है हर तरीके का एडल्टी करे हर तरीके का मुडर क करें बुरा काम करें और जब उससे कहा जा कि मौजजात करो तो कहें कि मेरे पास हाई नहीं है तो एक तुम्हारा कारेक्टर दिखाता है कि तुम खुदा के तरफ से नहीं हो जो पाक है दूसरा मौजजात नहीं करना ये साबित करता कि तुम खुदा के तरफ से नहीं हो औ और इससे पहले कि वो बलाय आ जाए, इससे पहले कि वो तुफान आ जाए, ऐसी बरबादी आ जाए, जिसे बच नहीं सकते हैं, आप अपने बचने का उपाय कीजिए, तौबा कीजिए, और नभीयों के किताबों को पढ़के सही रास्ता अपना ये. जाया, बिल्कुल आप लोगों ने बचा फरवाया, कियामत आपके दर्वासे पर खड़ी, खट खटा रही है, किस वक्त वो दाखिल हो जाए, कोई नहीं जानता, तो अजीज़ों यहाँ पर हम इस एपिसोड को खतम कर रहे हैं, लेकिन अगले एपिसोड में हम इसी बात को जारी रखेंगे, यानि मसी के आमद रसानी के बारे में, और आपको कुछ और खास बाते बताएंगे, तब तक के लिए आप से इजाज़त चाहते हैं, खुदा आफिज, खुदा आफिज हम इसकते हैं, हम जारा एकिन लाएंगे, जाराँ चाहते हैं, चाहते हैं, हम ठाराइंगे, तवा दो को आ शजकते हैं, हम अन।rzy स्पोंसर आँ चाह्ल, जो अनॉचर दोने हैं, आपस्टियस आणिद तरे स्मील यू कैन बेक अ डिफरेंस करना है बेशक मगर साथ ही साथ खुदा ये भी तो फर्माता है कि उसके बंदे उसके काम में उसका हाथ बटाएं आप चाहें तो आप हमारे साथ इस मुबारक काम में शरीक कार बन सकते हैं आप पूछेंगे कैसे बस अपनी भेट नजराने और हदिये आप इस दियेवे पते फिर आप से दुपारा रुबर होंगे इसी वात तब तक के लिए शुक्रिया खुदा हाफिज हकीकत हकीकत